Hello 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 everyone, welcome to our channel lets practice together. तो आज जो problem of the day है वो है find missing and repeating number, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैं सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में और मैं कमेंट सेक्शन में भी डाल दूंगा, एक लिंक डाला हुआ है, आप वहां पे क्लिक करके पहले इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। अगर आप उससे नहीं कर सके खुद से सॉल्व, तब आइए और फिर से ये वीडियो देखिए, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर एक इंटरव्यू में ये पूछा जाता है और आपको इसका कंसेप्ट आना चाहिए। इसी क्वेश्चन को दो पार्ट में भी बांट के पूछा जा सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि आपको एक एरे दिया हुआ है, आपको फाइंड करना है सिर्फ Missing नंबर, और ऐसा हो सकता है कि एरे दिया हुआ है आपको फाइंड करना है सिर्फ और सिर्फ रिपीटिंग नंबर। ठीक है, तो आपको देखना है कि ये कैसे फाइंड करेंगे। तो इसको सॉल्व करने का बहुत सारा तरीका है, आप ज़ॉर का यूज कर सकते हैं। ठीक है, हम लोग जो करेंगे एकदम बेसिक मेथड करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, एक मैप ले लेंगे। ठीक है, मैं आपको एक अप्रोच बताता हूँ, फिर आप लोग खुद से ट्राई करना। हम लोग क्या करेंगे, एक मैप ले लेंगे। मैप में क्या करेंगे, पहले जितने सारे नंबर्स हैं हम लोग उसको एक एक करके इंसर्ट करते जाएंगे, और जब इंसर्ट करेंगे ना तब हम लोग देखेंगे कि क्या ये पहले से हमारे मैप में ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। अगर करता है तो जो भी नंबर जैसे ही हमारे पास आ गया कि ये तो ऑलरेडी है, that means that is a repeating number, क्योंकि हम लोगों को इस एरे में एक से ज्यादा रिपीटिंग नंबर नहीं मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हम लोगों को ये एरे दिया हुआ है टू कॉमा टू, हम लोगों ने क्या किया, टू को इंसर्ट कर दिया अपने। सबसे पहले टू को फाइंड करेंगे कि हमारे अनऑर्डर्ड मैप में या हमारे मैप में क्या टू एग्जिस्ट करता है, आंसर आएगा कि नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, टू को इंसर्ट कर देंगे, और जैसे ही हम लोग दोबारा टू को इंसर्ट करने जाएंगे हम लोग देखेंगे कि हमारे मैप में ऑलरेडी टू प्रेजेंट है, that means this two is nothing but a repeating number. ये हो गया हमारा रिपीटिंग नंबर का केस, बहुत ही सिंपल था। अब अगर हम लोग को Missing नंबर फाइंड करना है, कैसे करेंगे, हम लोग लूप चलाएंगे वन से लेकर के एन तक। ठीक है, अब हम लोग चेक करेंगे कि हर एक इंडेक्स को कि क्या वो हमारे ऑलरेडी मैप में है या नहीं, क्योंकि हम लोग इंसर्ट किए थे जब हम लोग रिपीटिंग वाला फाइंड कर रहे थे। तो जब हम लोग वन देखेंगे तो वन इंडेक्स तो हमारे मैप में है ही नहीं already, that means one is our missing number. कितना आसान था। चलिए इसको फटाफट हम लोग कोड करके देखते हैं, लेकिन आप लोग एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा खुद से करने की। तो हम लोग क्या किए, हम लोग ले लिए एक अनऑर्डर्ड मैप। अनऑर्डर्ड मैप कौन सा टाइप रहेगा, बस हम लोग को ट्रू और फॉल्स रिटर्न करना है, तो हम लोग बुलियन टाइप ले लेंगे। Let's the name called MP for map, और हम लोगों को रिटर्न जो है वो इंट पॉइंटर में करना है। So let's take it our answer, और इसका साइज क्या होना चाहिए, सिर्फ दो। पहला होगा आपका रिपीटिंग नंबर और दूसरा होगा आपका Missing नंबर। तो हम लोगों ने ले लिया न्यू इंट, और इसका जो साइज है that will be nothing but two. ठीक है, जीरोथ इंडेक्स और फर्स्ट इंडेक्स के लिए। अब हम लोग क्या बोले, हम लोग फाइंड करेंगे कि हमारे मैप में ऑलरेडी प्रेजेंट है कि नहीं, और अगर नहीं है तो हम लोग उसको इंसर्ट करेंगे। तो हम लोग चलते हैं इंट आई इक्वल्स टू जीरो से आई इक्वल्स टू एन तक एंड आई प्लस प्लस। हम लोग क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। तो हम लोग देखेंगे कि मैप में क्या वो एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं, that means array of I जो है क्या वो ऑलरेडी वहां पर है। तो अगर वो नहीं है, अगर हम लोग देखेंगे कि वो नहीं एग्जिस्ट कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं है मैप में हमारा, वो खाली है, तो हम लोग कुछ नहीं करेंगे, हम लोग उस इंडेक्स को उस मैप में सेम एलिमेंट के इंडेक्स को हम लोग कर देंगे कि ट्रू। बढ़िया। एल्स अगर हम लोगों को मिल गया कि नहीं वो तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, ए आर आर आई हमारे मैप में ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, दैट मीन्स हम लोगों को अपना पहला आंसर मिल गया। So answer of zero will be nothing but A R R of I. और ये क्या है? ये है हमारा रिपीटिंग नंबर। अब आपको रिपीटिंग नंबर का क्वेश्चन अगर सेपरेटली आए तो आपका बस एक ही फॉर लूप पे आंसर हो गया, करेक्ट। अब अगर आपको फाइंड करना है Missing नंबर, फिर से एक फॉर लूप लगाइए, कहां से कहां तक, सेम इंट इक्वल्स टू, इस बार जीरो से नहीं चलना है, इस बार हम लोगों को चलना है वन से, क्योंकि हमारा जो सेट है वो वन से लेकर के एन तक दिया हुआ है। देखिए आपको क्वेश्चन में ये मिल जाएगा। तो हम लोगों का आई होगा वन से और आई होगा less than equals to N, क्योंकि हम लोगों को एन तक चलना है। नेक्स्ट सेम चीज हम लोग क्या देखेंगे, फाइंड करेंगे कि क्या हमारा जो इंडेक्स है वो हमारे मैप में एग्जिस्ट करता है कि नहीं। अगर वो एग्जिस्ट नहीं करता है that means that is only our missing number, correct. तो यहां पर हो जाएगा आई, यहाँ पे आंसर ऑफ आई नहीं, आंसर ऑफ वन होगा, क्योंकि हमारे पास आंसर जो है वो दो ही है साइज में, जीरो और वन। तो ये आई क्या बोलेगा, ये है हमारा missing number. So this is our missing number and that's it. इसके बाद हम लोग रिटर्न कर देंगे हमारे आंसर को। तो कितना ही इजी था सॉल्यूशन। अब आप इसको मैथ के थ्रू भी बना सकते हो, जॉर यूज करके बना सकते हो, अलग-अलग बहुत सारे आपके पास मेथड्स हैं, ठीक है। तो चलिए कंपाइल एंड रन करते हैं। And yes, compile successfully, let's submit the code. और हमारे पास 340 टेस्ट केसेस हैं और यहाँ पर हो गया problem solve successfully. So that's it for today guys. कल फिर मिलते हैं हम लोग नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए stay blessed, stay safe and keep coding.